वेलकम दोस्तों, मैं हूँ फारुक और आप देख रहे हैं विलेज इन्फोर्मेशन आज हमारे बिंडे का 25 से 27 दिन हो चुका है और ग्रोथ के सिव भी एक इसान में दो देखो और आज हम बिंडे में इस्प्रे भी करेंगे और हमने बिंडे में ड्रीप में कौन सा फर्टिलाइजर चराया है वो सब आपके साथ सेर करेंगे और लास्ट में हम इस्प्रे करेंगे कौन सी दवा का करते हैं वो भी आपके साथ सेर करेंगे और हम डिप में फटिलाइजर जो चराया था और जो हमने इनपी के भी डिप में चराया था वो भी आपके साथ सेर करेंगे हमारे वीडियो में बने रहे और हमारे वीडियो को फूल वोच करें दोस्तों और स्किप मत करें और हमारे चैनल को subscribe जड़ू करें दोस्तों हमारे जो subscriber है उनको तो है कि हमने इस प्रेक कौन-कौन सी दवा करा था और हमने कौन सी दवा स्प्रेक की थी और हमारे जो new subscribers निूऊवीवर्स आ रहे हैं उनको पता नहीं है तो हमारे न्यू विवेर्स को इतनी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और फूल वोच करें हमने सरुवात के स्टेज में बिंडी का जर्मेनेशन हो गया फिर हमने दस दिन बात हुमिक एशिड और फूग नासक में यूपीयल का साफ चराया द्रीप में और इसके बाद हमने छे साथ दिन छोड़के फिर हमने उन्नीस न्नीस एंपी का जो आईरिस कंपनी का आता है वो चलाया था हमने वह पांच किलो चलाया था दोस्तों क्योंकि हमारा यह जो खेत है वह एक एकर में और हमने कुछ ज्यादा ही चराया है क्योंकि उसके पॉधे में इतना एनपीके नहीं मीलेगा क्योंकि यह देखे दोस्तों दबल आरे डबल हार में अगर हम डाई किलो चरायाएंगे एक विगे एक बीचे के अंदर एक किलो तो फिर वो उसको दबल हार में कम पड़ेगा इसलिए हमने पांच किलो की वह दूदी थी औ और फिर हमने 10 दिन छोड़ के 12 साइट चड़ाया था है Wähler in the दिख रहे है। यह दख़े। 12-01 बिंडे के प्लान्ट को ग्रोध भी करेगा। और जो फुटाव में चार पрах बिंडे के प्लान्ट में फुटावे। यह सब 12 एकसाइट देंगे, तो उससे यह फुटाव में जितनी फुटाव हुई है, वो जल्दी से ग्रोह होगी, तो हमको जो फुटाव मिली है, वो जल्दी से ग्रोह होगी, तो उसमें हमको उत्पादन भी दबल मिलेगा, और जब हमारे भिंदे का प्लांट बरा हो गया ह पहुत ज्यादा परएंगे इसलिए हम अगर माईट्रत नहीं चरहेंगे तो कियोने सबस्क्राइह इसलिए राएंगे जाइगा जोतिया सीचाय wouldn't आपको फिर दस दिन छोड़के केल से नाटरेट पांच किलो एक एकर के दर से चड़ाना है तो किसान भायों जो हमारी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लिस दिल से सस्क्राइब जरू करें और हमारे वीडियो को शेर भी ज्यादा करें देख लीजे हमारा बिंडे का कितना ओली सान दीख रहा है अभी हम स्प्ले मिए ठीव भी करेंगे si बाजू में जो छोटा भी निकल रहा है देखें दोस्तों तो अभी थिपस्तों कंट्रोल में और यह वाइट फ्लाई ने जो दिख रहा है ने जो यहां पर आपको मालूम पड़ेगा यह जो दिख रहा है ना यह सब आ चुका है तो इसलिए हम कुंसी दवा का इस्प्रे करे तो हमारे वीडियो में बने रही है और कि बायर कम्त्नी का शोलो मुन का इस्प्रे करेंगे आज हम बिंडे में करें है करें है कर दो कर दो दो करने के लिए करने के लिए करने के लिए करने करने के लिए और हमने यह गोल बना के रखा है अभी ठन बहुत ज्यादा पर रही है और उपर से सब्नम भी पर रही है देशी बासा में उसको जाकल के ते उसमें फूगना सक बहुत अटेक करता है इसलिए हमने एक रोबेट कंप्लेट का धावर बना के रखा है और यह भी छटकाव हमने अटेश से सवारी के रखा है और रही है और बहुत अटेश बेश उसांगारे के अजयर बासा दूत जएंगा है और रही है और जाएंगर के रहा है झाल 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 किसान मित्रो भिंडे में इस्प्रे हो चुका है अगरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेर यार इस्प्राऊ ललुड़ करन ढगरा जस्प्राइp लूलुड़